तो चलिए लगते हैं काम पे।
मेहनत के काम हमेशा मेरे को क्यों बताती है तू? क्वीन साइज बेड एकदम रेडी है और चिक्की जी हमेशा उद्घाटन करती है इसका पहले घुस के। लूट मारो लूट मारो फटाफट। इस तरीके से हमारी गाड़ी के अंदर पूरा का पूरा किचन सेटअप रेडी हो जाता है भाई। अलग ही खुशी हो रही है इन लोगों को, अलग ही खुशी। इधर सब मामला सेट रेडी।
रेडी के लिए
कैसे सुबह का नाश्ता हो रहा है आज हमारा हाईवे के ऊपर। खुद की तारीफ में क्या बोलोगे?
अच्छे बात।
खा पी के मतलब लेट जाओ। तो चलिए जी, अपनी पाँच लाख सब्सक्राइबर स्पेशल, मतलब हमारी फैमिली जैसा कि आपने देखा है पाँच लाख की हो चुकी है और इसको वन मिलियन के बनाने के लिए वापस ट्रिप पर निकलना पड़ेगा। आप लोगों को अच्छी अच्छी जगह दिखानी पड़ेगी और उसके लिए करनी पड़ेगी हमें खूब सारी खूब सारी तैयारी।
शॉपिंग,
तो चलिए जी, पहला पार्ट है हमेशा के जैसे चलते हैं, छोटा मोटा कुछ खरीदना है और मुझे नहीं पता चिक्की जी ने क्या लिस्ट बनाई है। मनसा ने तो अपनी लिस्ट पहले जेब में रख ली बना के, पापा ये चीजें चाहिए। टाइम वेस्ट ना करते हुए करते हैं सीरीज की और वीडियो की स्टार्टिंग। लेकिन उससे पहले
लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब और लाइक कर देना। चलिए वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं। तो लेके माता रानी का नाम आज के दिन की शुरुआत करते हैं जी। बोलो श्री मनसा माता की जय। उम्मीद है जहाँ पर हम जाने वाले हैं ना वहाँ खूब सारी सर्दी मिलेगी। मेरे ख्याल से हम अकेले अजमेर में ऐसे होंगे जो साल में सात महीने सर्दी में ही रहते हैं। चलिए जी, आ गए हम हमारी आज की पहली डेस्टिनेशन पर। फटाफट यहाँ से छोटी मोटी जो भी खरीदारी करनी है। वैसे मुझे पता है अच्छी खासी लिस्ट लेकर आई है चिक्की और चेरी। हाँ चिक्की जी लिस्ट दे दो, मुझे पता है अंदर जाके धमाका करोगे।
वो है, इस पे है, आप चलो हमारे साथ।
हाँ ले लो ले लो, लूट मारो लूट मारो फटाफट।
वो ले लो।
इंस्टेंट वाले देख लो चिक्की आइटम इधर।
सॉस है ना?
हाँ हाँ ले लो, सब अपना ही राज है। चटनी वगैरह देख लेना मीठी वाली।
नहीं वो रखी है,
हाँ जो आपको पसंद हो उठा लो बेटा। दोस्तों लास्ट टाइम हमने एक एक्सपेरिमेंट करा था, आपने देखा होगा हमने बाहर का कुछ भी नहीं लिया था और वो बहुत कुछ हद तक, मतलब हमने पूरे ट्रिप में ना एक बार भी कोई बाहर का चिप्स का पैकेट या बिस्किट वगैरह नहीं लिया, सारा घर का बना के लेके गए थे। लेकिन इस बार थोड़ी घर की कंडीशन अलग थी और ये प्लान बना सिर्फ दो से तीन दिन के अंदर अंदर, तो इतना टाइम बचा नहीं था, तैयारी वगैरह भी करनी थी। बस भर ली ना पूरी ट्रॉली दोस्तों। बस चिक्की जी जहाँ पर आ जाती है ना। और ये आइसक्रीम क्यों दिलाई इसको बेटा, रिस्क नहीं लेनी अपने को ना, बीमार पड़ जाते अपने बच्चे।
कोई बात नहीं, यहाँ पे तो गर्मी है ना।
चलिए जी फाइनली सारी शॉपिंग हो चुकी है दोस्तों। ये जो खर्चा होता है ना भाई, ये फिक्स खर्चा है, हर ट्रिप के पहले करना ही करना है। तो अब लास्ट फरमाइश है थोड़ी सी, हमारे यहाँ पे नमकीन फेमस है तो थोड़ी सी नमकीन भी लेंगे साथ में। अब ले तो फिर पाप करे तो पूरा ही करे। <laughs> तो गाइस करीब दो से तीन घंटा लगा मैं छोटी मोटी जो भी शॉपिंग करनी थी। छोटी मोटी तो नहीं हुई, वही पाँच सात हज़ार का बिल तो बनता ही बनता है। एक मुझे बैग भी पसंद आ गया था और कुछ हमने यहाँ की फेमस है नमकीन वगैरह वो भी ले ली थी रास्ते के लिए। तो अब सीधा मिलते हैं आपको गाड़ी जब हम जमाएंगे ना, ज़्यादा बोर नहीं करेंगे, मतलब रिपीट कंटेंट नहीं देंगे। इससे पहले वाली सीरीज में हम बहुत डिटेल में बता चुके हैं। अगर आप लोगों को कुछ जानना है, नए हैं हमारे चैनल पर, तो इससे पहले वाली सीरीज आप हमारी देख सकते हैं। तो करते हैं अभी के लिए बाय, मिलते हैं आपसे चार घंटे बाद। धूप बहुत तेज है यार।
अच्छा ब्लैक लेना है या ग्रीन लेना है?
ग्रीन।
ग्रीन, चलो इस बार ग्रीन ले लेते हैं आप।
कोई से भी ले लो, तीन से चार जैकेट से ज्यादा मत लेना, मैं फिर बोल रहा हूँ।
नहीं सबके चार चार, सबके चार चार।
तू हमेशा ऐसे बोलती है और दोस्तों ये ना एंड में चीटिंग कर लेती है चिक्की।
नहीं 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 सबके चार।
तो भाई इस रूम को हमने हमारा कुल मिला के स्टोरेज रूम बना रखा है, हमेशा यहीं पे।
का ऑफिस है।
ये ghumakkad bugz का ऑफिशियल स्टोरेज हाउस है भाई। देखो क्या हालत कर रखी है यहाँ पर, सब पड़े रहता है हमारे। देखो ये वाला बैग जो लिया था मैंने, कैसा लग रहा है बताना, काफी बड़ा है, इसमें तो छोटा लग रहा होगा आपको। और ये हमारा बाहुबली बैग है ये जो उसमें सारा विंटर आता है। तो फाइनली अब नाइट ड्यूटी पर आ चुके हैं हम लोग। नाइट ड्यूटी बोले तो जाने से एक दिन पहले जो हमारा रूटीन रहता है ना दोस्तों, ये सारे डब्बे वगैरह जो आपको पता ही है अगर आप हमारे चैनल पर पुराने हैं तो। और इधर देखो ये ये एक, ये दो और ये तीन, यानी कि तीनों की तिगड़ी ऐसी है ना खतरनाक वाली। अलग ही खुशी हो रही है इन लोगों को, अलग ही खुशी। चलो चिक्की जी हो जाओ स्टार्ट। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं और ये पूरे सेटअप का आपको वीडियो देखना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक आ रहा होगा, क्लिक करके उसमें देख लेना कैसे हम हमारी गाड़ी को रेडी करते हैं हमारी कैंपिंग ट्रिप के लिए, क्योंकि ये कैंपिंग ट्रिप नहीं होने वाली। तो बेसिकली हम हमारे खाने पीने के सामान भर के जा रहे हैं इमरजेंसी के हिसाब से। क्यों दोस्तों आप लोग ये बिल्कुल भी मत सोचना कि मैं खड़ा खड़ा केवल कैमरा चला रहा हूँ या चिक्की जी ही अकेले काम कर रही है।
इमरजेंसी?
भाई बराबर का काम चल रहा है, लेकिन मैं कैमरे के पीछे मोस्टली रहता हूँ और जब मैं काम करता हूँ तो ये शूट नहीं करती। बताओ ये तो मतलब सरासर अन्याय है। क्यों? तो ये अन्याय है भाई। तो बराबर का काम चलता है तभी दोनों हाथ से ताली बज पाती है और तभी एक अच्छा ट्रिप ऑर्गेनाइज हो पाता है, ये आप लोगों को पता है। तो ऐसे कमेंट बिल्कुल मत करना कि भाई तुम काम नहीं करते हो, केवल वाइफ से करवाते हो। तो फाइनली दोस्तों चिक्की जी के जादुई पिटारे के अंदर, जादुई पिटारे इसलिए बोलता हूँ क्योंकि मसालों के बिना खाना अधूरा है। सभी तरह के हमारे किचन के मसाले इसमें आ चुके हैं। चिक्की जी कुछ छूटा तो नहीं?
नहीं नहीं कुछ नहीं छूटा, प्रैक्टिस इतनी हो गई है ना।
देख लो अगर कुछ छूटा हो तो वो भी भर लो। हाँ चिक्की एक काम कर, आज जो लाए थे ना अपन पैकिंग आइटम पहले वो दे दे, एक काम कर।
सारे पैकिंग दे दूँ?
हाँ हाँ सारे दे दे। दोस्तों एक बात तो है, ट्रिप चाहे छोटी हो चाहे बड़ी हो, मेहनत उतनी ही लगती है गाड़ी को जमाने में, क्योंकि कभी भी किसी चीज़ की जरूरत पड़ जाए। अब हम इस मोड में आ चुके हैं, मतलब हमारा एक कंफर्ट लेवल सेट हो चुका है कि यार जाना है तो पूरा तैयारी के साथ जाना है। तो चलिए जी थोड़ी बहुत तैयारी करते हैं, उसके बाद वापस मिलता हूँ मैं आपसे। तो गाइस फाइनली हमारा पूरा किचन सेटअप रेडी है। यहाँ पर देखिए सभी तरह के मसाले आ गए, यहाँ पर आ गया हमारा डबल बर्नर का गैस, अंदर आ गए हमारे सभी तरह के एक्स्ट्रा बर्तन, जो भी बड़े बर्तन वगैरह रखते हैं। यहाँ पर हमारे आ गए हमेशा के जैसे पैकिंग आइटम। इधर एक्स्ट्रा स्पेस में हमने मसाले वसाले भेलपूरी वगैरह ली थी रेडीमेड वाली, तो ये रख ली, बहुत अच्छी आती है। इस तरीके से हमारी गाड़ी के अंदर पूरा का पूरा किचन सेटअप रेडी हो जाता है भाई। किसी भी चीज़ की हमें जरूरत नहीं पड़ती है, जो मन हो वो बना के खा सकते हैं। और चिक्की जी साथ में हो तो फिर तो कहना ही क्या। तो फाइनली भाई हमारी सेठानी जी अब चेक करना आई है। चलो अम्मी आप भी चलो,
सही से रखा नहीं रखा?
चलूंगी चलूंगी, हम दूसरा टूर कर रहे हैं अभी।
हम दूसरा टूर, ये अलग जा रहा है, ये विपरीत दिशा में जा रहे हैं, हम लोग विपरीत दिशा में जा रहे हैं। किचन का सारा मतलब सबसे बड़ी टेंशन हमारी रहती है किचन के आइटम की, क्योंकि छोटे छोटे आइटम होते हैं उनको जमाना करना बहुत टाइम लगता है। तो आज और दिनों से हमने थोड़ा सा जल्दी कर लिया क्योंकि हमने इतना ज़्यादा शूट नहीं किया था। और मैं फिर बोल रहा हूँ, अगर आपको डिटेल वीडियो देखने हैं तो इससे पहले वाली सीरीज़ का मैं लिंक अब दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, जाके देख लेना, उसमें एक एक चीज़ हमने बहुत डिटेल से समझाई है। तो चलिए जी बाकी का काम आपको दिखाएंगे सुबह, दिखाएंगे मतलब जमाएंगे हम सुबह, क्योंकि अभी रात बहुत हो चुकी है, करीब रात के बज चुके होंगे मेरे हिसाब से साढ़े दस, और मैं भी काफ़ी थका हुआ हूँ, डबल शिफ्ट करनी पड़ती है दोस्तों आप लोगों के लिए। तो मिलते हैं सुबह।
तो चलिए लगते हैं काम पे,
आ जाओ भाई काम पे लगो। तो तो चिक्की जी आलकती पालकती बोलते दोस्तों हमारे इधर, आपके उधर क्या बोलते हैं ऐसे बैठने को, बिल्कुल बताना।
सिंहासन ले लें हमारा, आराम से तसल्ली से बैठे हैं हम।
हाँ तो सबसे पहला काम क्या कर रहे हो?
बाहुबली।
बाहुबली बैग है भाई, इसको पूरा वापस खाली करेंगे। सबसे मेन चीज़ यहाँ पर हमारे विंटर के कपड़े आते हैं।
तो ये रख दिया हमने हमारा बाहुबली बैग अपनी जगह पे, और सबके चार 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 चार।
बहुत ये चीज़ दोस्तों देखो, चोर की दाढ़ी में तिनका, ये जो हर बार आगे होके बोल रही है ना चार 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 चार, इसके सबसे ज़्यादा निकलेंगे, देख लेना।
कुछ नहीं है, गिन लो सबके चार है।
चल कोई बात नहीं। तो यहाँ पर हमारा बैग आ गया, मजाक की बात थी वो तो। और यहाँ पर देखो कितना स्पेस है।
नहीं फिर आप बोलोगे आटा इधर हो गया, उधर हो गया, यहाँ हो गया, चींटियां आ गई, मेरी गाड़ी खराब कर दी, वो कर दिया आपने।
मैं कुछ नहीं बोलूँगा, चल चल कोई बात नहीं। तो दोस्तों देखिए ऐसे हमारा पूरा सामान हो जाता है। ये मुझ गरीब की चार जैकेट है जो इसके नीचे आ जाती है।
चार नहीं है ये, अभी मैं दिखाऊंगी ना, इसमें से कितनी निकलेगी।
हाँ ठीक है ठीक है। और यहाँ पर सारी बाकी की जैकेट्स आ चुकी है, चिक्की की, शिवाय की, चेरी की। ये एक्स्ट्रा इन्होंने जो लाइट वेट है ना, तुरंत निकाल के काम में ले लो, इंस्टेंट वाले जो होता है ना कि हल्की सी सर्दी लगी और निकाल के बच्चों को पहना दी है।
इंस्टेंट निकाल लो।
और यहाँ पर हमारे एक्स्ट्रा शूज़, स्नो बूट जो हमने सांगला से लिए थे वहीं पर पहनेंगे इस बार। यहाँ पर हमारी कैंपिंग चेयर आ गई छोटी वाली, इधर बारबेक्यू आ गया जरूरत पड़ी तो। और वैसे हम लेकर सब चीज़ें हमेशा की तरह ही जा रहे हैं दोस्तों, क्योंकि मूड का कोई भरोसा नहीं है। वैसे एक्सप्लोर ट्रिप होने वाली है ये। और यहाँ पर देखिए ये सारी कैंपिंग चेयर्स वगैरह आ गई। और यहाँ पर हमारी सब्जियों की टोकरी आ जाएगी, बास्केट आ जाएगी। मेहनत के काम हमेशा मेरे को क्यों बताती है तू?
ये इसमें क्या मेहनत है, पूरा नीचे का तो मैंने अरेंज कर दिया है।
अच्छा तूने देख भर दिया ना ज़्यादा, ये देखिए बैठेगा ही नहीं। तो गाइस फाइनली देखिए ये पूरा हमारा क्वीन साइज बेड एकदम रेडी है। और चिक्की जी हमेशा उद्घाटन करती है इसका पहले घुस के, हमेशा जैसे सोता है ना वैसे सोना, चिंता मत कर, ठीक है।
शानदार क्वीन साइज bed
तो ये हो गया जी। और यहाँ पर हमने आपको कल अपना, कल मतलब इसी व्लॉग में पहले स्टार्टिंग में बता ही दिया था, सारा हमारा किचन विचन सब है, इसको ढक के रखेंगे इस बार, हानिकारक है सेहत के लिए ये। और नीचे का मैंने आपको बता ही दिया कैसे क्या हमने रखा है। तो ये देखिए इस वाले पार्ट को जब हम अगर हमारा सोने का होगा गाड़ी के अंदर तो सीधा ओपन कर लेंगे, तो पूरा छः बाई साढ़े चार का एक पूरा बेड आ जाएगा। तो दोस्तों अस्सी परसेंट तक हमारी गाड़ी जम चुकी है, केवल दो तीन जो हमारे बैग है वो रखेंगे। और अब धूप बहुत तेज़ हो गई है, भूख भी लग रही है, लंच का टाइम हो गया है। और बाकी पानी का मैनेजमेंट वगैरह सब मैंने आपको दिखा रखा है। फाइनली बेड तैयार।
बेड रेडी हो गया हमारा।
इस बार हमने दो ब्लैंकेट लिए दोस्तों, एक हल्की और एक हमारी हमेशा वाली है। और चिक्की जी ने उसका सोफा बढ़ा दिया, बिल्कुल पतला रोल करा है देखो ये, मतलब आराम से बैकरेस्ट बन जाएगा मस्त वाला। और बाकी इस बार बेड काफ़ी लंबा चौड़ा बना है हमेशा के बजाय। और इस जो गैप है हमारे हमेशा की तरह यहाँ पर बैग रख देंगे। बहुत से लोग सवाल करते हैं बैग का रखते हो तो इस जगह रखते हैं। गुड मॉर्निंग दोस्तों, good morning from our home. और यहाँ पर देखिए भाई सब हमें विदाई देने के लिए, मतलब नए ट्रिप पर भेजने के लिए खड़े हैं हमेशा के जैसे हमारे मम्मी पापा, हमारा बड़ा वाला भतीजा मनसा तो यहीं पर रह रही है ना। हाँ और इधर आ, ये रवाना
ये देख, सबसे पहले ये रवाना हो रहा है,
चलो चलो चलो,
हो रहा है।
ये
लेट हो रहे हैं
इसको सबसे ज़्यादा जल्दी थी, सुबह छः बजे उठकर बैठ गया ये दोस्तों।
यहीं रहेगा।
आज थोड़ा सा लेट हो गया, मैं आठ बज गए शायद। और चिक्की जी रेडी?
हम तो कब से रेडी।
तो चलो पापा ठीक है, ध्यान रखना आप तबीयत का, ठीक है।
ध्यान रखना पापा जी, है ना।
और घूम कर आना आराम से, पापा मम्मी भी जा रहे हैं महाकाल के दर्शन करने हमारे।
हाँ भाई इधर सब मामला सेट रेडी।
रेडी चलने के लिए।
देखो क्या आराम से कैप शैप लगा के पूरा चिक्की एंड तक थैले लाती जाती है, जो एक्स्ट्रा जितने भी देख रहे हो ना।
ये खाने का है, खाने का आपको भूखा नहीं मारेंगे हम।
हाँ ये ये तो जरूरी है भाई, इसके लिए कुछ नहीं बोलूँगा। तो चले तो चलिए दोस्तों, हमेशा के जैसे लेके माता रानी का नाम अपनी ट्रिप स्टार्ट करते हैं।
चलते हैं।
और हमेशा के जैसे चिक्की जी बैठ रही है वापस आगे, इसका पीछे मन नहीं लगता है, और मैं बैठा हूँ ड्राइविंग सीट पर। आज का सात सौ आठ सौ किलोमीटर का बहुत ही लंबा सफ़र होने वाला है। हमेशा के जैसे सब कुछ हमेशा के जैसे हो रहा है, और हमेशा के जैसे बाय कर रहा हूँ पापा मम्मी को। ठीक है पापा, ध्यान रखना है ना, बाय। हाँ मेरे चुन्नू मुन्नू रेडी? तो बोलो श्री मनसा माता की जय। तो दोस्तों आज हम रूट पकड़ने वाले हैं और नरनौल वाला नहीं पकड़ेंगे, हम लोग पकड़ेंगे इधर से delhi mumbai expressway. हमें नोएडा कुछ काम है, वो क्या काम है वो आपको अगली सीरीज में पता लगेगा भाई, कुछ सस्पेंस तो रहना चाहिए ना। एक से डेढ़ घंटे का वहाँ पर काम है। उसके बाद हम आज रुकेंगे शायद जीरकपुर या पंचकुला, देखते हैं जैसा भी होगा आप लोगों से अपडेट करेंगे। सफ़र बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है और ये सीरीज़ भी बहुत स्पेशल है। हमेशा के जैसे जैसा मैं बोलता हूँ हमेशा और बहुत बार सुनने को मिलेगा, क्योंकि बहुत सी चीज़ें रिपीट होने वाली है लेकिन कुछ नए अंदाज में। तो जी हमने पकड़ लिया है जी नेशनल हाईवे, कौन सा नंबर का है पता नहीं, जबकि कितनी बार इस हाईवे से निकल चुका हूँ दोस्तों। जहाँ पर हम जाने वाले हैं वहाँ पर अभी माइनस दस से पंद्रह बीस डिग्री तक भी है टेम्परेचर, तो आप समझ जाओ, थोड़ा थोड़ा आपको आइडिया मिल गया होगा। दोस्तों इस ट्रिप में हमारा मेन फोकस रहेगा इस बार एक्सप्लोर का और वहाँ के कल्चर और खान पान, वो सब हम आपको बहुत ही डिटेल में घर बैठे एहसास कराएंगे। ऐसा लगेगा आप लोगों को कि आप हमारे साथ ही घूम रहे हो। कैंपिंग का इस बार फिफ्टी फिफ्टी रहेगा, जहाँ पर मूड हुआ वहीं पर प्रॉपर मतलब स्टे नहीं करेंगे, कुकिंग वगैरह का हमारा रहेगा जैसे कि हमने तैयारी करी है। तो सीरीज में बने रहिए भाई, बोर नहीं होने देंगे, इस बात की गारंटी है। जय हो बालाजी महाराज की। कम से कम दोस्तों आधा घंटा मेरा ख़राब हो गया यहाँ पर, लेकिन चलो कोई नहीं, वहाँ पर जाके अटकते डबल चार्जेस देना पड़ता। Thanks to भाई नया फास्टैग लगाने के लिए। चलिए जी चलते हैं आगे के सफ़र पर। थोड़ा सा तो क्या लेट होना हमारा लिखा ही होता है। दोस्तों हमारे साथ एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है भाई, अब जैसे हमारे इधर गर्मी स्टार्ट हो गई राजस्थान में, हो ही गई है, कहने का मतलब सुबह शाम की हल्की फुल्की वाली मतलब सुहावनी सर्दी है। तो हमारे साथ ये प्रॉब्लम है भाई, हमसे गर्मी सहन नहीं होती है, तो इसलिए हम सर्दियों में भागते हैं कि जहाँ पर सर्दी पड़ रही है ना, गर्मी गर्मी पूरा सर्दियों में घूमते हैं हम। तो दोस्तों अब भूख लगने लग गई है, वैसे ही बहुत लेट हो गया आज, एक घंटा हम लेट चल रहे हैं अभी तक। तो चिक्की जी नाश्ता हो जाए, इसको ज़्यादा लग रही है क्योंकि चार बजे की उठी हुई है और मैं छः बजे का उठा हुआ हूँ।
अरे भूख लग रही बहुत तेज, मैं चार बजे की उठी हुई हूँ,
तो चलो क्या खाना है, पीछे बैठ के खाएं कैसे?
चूहे कूद रहे हैं पेट में। मैं बैठती हूँ फिर सर्व करती हूँ।
हाँ ठीक है, मेरे को दे दे, मैं वैसे ही खा लूँगा। और शिवाय बाबू करा रहा है मम्मा की हेल्प। इसमें नहीं है बेटा, इसमें नहीं है, ये गिफ्ट है, ये राधिका के लिए गिफ्ट है छोटा सा।
ये तो अपन राधिका के लिए लेके आए। नमकीन चावल है, फ्राइड राइस, कुछ भी बोलो, अपन अपने देसी अंदाज में पोले पापड़ निकाल लेंगे हमारे।
अच्छा वो खींचे खींचे जो थे, यहीं पर रखे थे मैंने, ये रहे दोस्तों।
हाँ
राजस्थानी है भाई, मारवाड़ी है, खाएंगे तो सही। इस बार घर की भी ऐसी बात नहीं है कि सारा बाहर का बाहर का ही है। तो दोस्तों देखिए ऐसे सुबह का नाश्ता हो रहा है आज हमारा हाईवे के ऊपर, गर्मा गर्म, गर्म तो नहीं रहे खैर, पर ठीक है, बहुत टेस्टी लगेंगे फ्राइड राइस। ये देखिए डब्बा भर के लेकर आई है।
आपके लिए नींबू अलग से लेके आई हूँ, नींबू अलग से लेके आई हूँ, डाल भी रखा है, और चाहिए तो आप और ले लेना।
क्या बोल रही है? अच्छा नींबू अलग से है। नींबू भैया है दो सौ रुपये किलो अभी। <laughs> आपको क्या हुआ दोस्तों? आप लोगों के घर में खींचे, हमारे इधर तो खींचे बोलते हैं, पोले पापड़, खींचे पोले पापड़ शीतला माता के ऊपर बहुत बनाते हैं भाई हमारे इधर। अगर आपके घर में बनते हैं तो कमेंट बॉक्स में बताना, और क्या बोलते हैं, खींचा ही बोलते हैं, कुछ और बोलते हैं। खुद की तारीफ में क्या बोलोगे?
अच्छे बने
कैसे बने बेटा, अच्छा लगा? चलिए जी फटाफट नाश्ता करते हैं और आगे निकलते हैं। हाँ इसमें डाल दो। तो दोस्तों हमने सारा कचरा डिस्पोजल का इसमें एक पॉली बैग में डाल दिया है। यहाँ पर हमें कोई कचरा पात्र नहीं मिला है तो साथ में रख लेते हैं, आगे जहाँ पे दिखेगा वहाँ डाल देंगे। तो आप लोग भी प्लीज़ जहाँ पर भी ऐसा रुके वहाँ पर प्लीज़ कचरा ना फेंकें, अपना कचरा अपने साथ लेकर जाएँ। दोस्तों मैं सच बता रहा हूँ, ये होता है हमारी camper van का फ़ायदा। अगर ये सेटअप हमारे पास नहीं होता तो चिक्की अपन ऐसे नहीं घूम पाते हैं ना।
ना, बच्चे घूम पाते हमारे साथ में।
हाँ बात ईमानदारी की है, अगर ये सेटअप हम हमारी गाड़ी में नहीं बनाते हैं ना, मतलब हमारी मजबूरी थी, जरूरत थी ये सेटअप बनाना, ऐसा नहीं है। आराम से आप देखो कैसे आराम से हमारे बच्चे बैठ जाते हैं और बहुत हिसाब से चलाते हैं, ऐसा कोई किसी तरह के हम रिस्क नहीं लेते हैं। चलिए जी चलते हैं। बढ़िया जगह मिल गई थी, थोड़ी सी छाया थी पेड़ की, बाकी पूरे हाईवे पर कहीं पर रुकने की जगह नहीं थी दोस्तों। जैसे हम नंडोल हाईवे पकड़ते हैं ना हमेशा से, तो लास्ट तीन ट्रिप से हमारा ये वाला हाईवे फेवरेट हो रहा है। जयपुर रिंग रोड से होते हुए delhi mumbai expressway पकड़ेंगे। तो जयपुर रिंग रोड दक्षिणी कॉरिडोर पर आपका हार्दिक स्वागत है जी। आप थोड़ी सी स्पीड खींचेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा हमारा टाइम वेस्ट हो चुका है, इतना ज़्यादा ट्रैफिक था ना, क्या बताऊं आपको। हमारे शिवाय का ऑल टाइम फेवरेट, बस ये चला दो, हाँ इसका मूड बन जाता है।
<laughs> ये चलना चाहिए इनके।
गाइस क्या रोड आया यार, ये बात मैं हमेशा बोलता हूँ क्योंकि इतने ट्रैफिक के बाद आप एकदम से ऐसे रोड पे आओगे ना तो ऐसा वी I P treatment मिलेगा, मतलब आपको क्या बताऊँ मैं, ऐसा लगेगा रोड आपके लिए खाली है। दोस्तों शिवाय को यहाँ पे जो हमने माजा की बड़ी वाली स्लाइस माजा जो भी है उसकी बड़ी वाली बोतल ली थी, कब से एक ही रट लगा रहा जूस जूस जूस। मैं बोला बेटा अभी नहीं पियेंगे वो, अपन स्नो में चलेंगे और वहां पर इसका गोला बनाएंगे और उसके ऊपर डालेंगे। तो बोल रहा ठंड लगेगी, तो बोला ठंड के लिए तो जा रहे हैं। आगरा।
वीडियो देखो मेरे साथ कौन है,
हेलो <laughs> कैसे हो आप?
हाय,
मम्मा को बुलाओ। चलो नाइस मीटिंग you.
बहुत अच्छा लगा सर आपसे
चलो
thank you thank you sir, thank you thank
मिलकर।
bye ma'am.
you.
दोस्तों सच में बहुत दिल से खुशी होती है यहाँ पर आके। मैं हमेशा जो बात बोलता हूँ, हमारा वीडियो बनाना आप लोगों के लिए हमारी मेहनत सफल हो जाती है। इतना मतलब एक रियल लोग दिख जाता है यार सामने वाले फेस पे जो खुशी होती है ना, मतलब जो सर थे उन्होंने अपनी बेटी, उनकी बेटी और उनकी पूरी फैमिली हमारे वीडियोस देखती है, जैसा कि उन्होंने बताया था। इतनी शॉक्ड हो गई एकदम से, उन्होंने बिना बताए, बोले ये कैसे मिल गया आपको।
वाह ये कौन है?
तो गाइस अब थोड़ा सा रेस्ट हाउस पर रेस्ट कर लेते हैं और यहाँ पर थोड़ी अच्छी रौनक दिख रही है हमें।
क्योंकि क्या है, रेगुलर दो सौ ढाई सौ किलोमीटर से मैं गाड़ी चला रहा हूँ, मैंने गाड़ी को भी रेस्ट नहीं दिया और मैंने भी नहीं लिया है। तो चिक्की और बच्चे वहाँ पे फ्रेशअप होने गए हैं और इधर अपनी लाडो खड़ी है। अभी पीते हैं यहाँ पर कुछ फ्रेशमेंट वगैरह लेते हैं, कुछ खाते पीते हैं। खाना तो नहीं है अभी, भूख तो नहीं है। मम्मी ने आम की मतलब केरी की छाछ बना के भेजी है, तो चिक्की जी आ जाए उसके बाद पीते साथ में।
मजा आ रहा है हैंड वॉश करने में, बार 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 हैंड वॉश ही करे जा रहे हैं।
हैंड <laughs> मज़ा आ रहा था हाथ धोने में, नहला दो फिर यहीं पर, और क्या। देख इतना बड़ा पाइप जा रहा है, बैठो दोनों। हाँ भाई क्या पिला रहे हो अब?
दो दो ऑप्शन है आपके पास में। अब देखो आप गाड़ी ड्राइव कर रहे हो तो आप राबड़ी तो नहीं पी सकते, तो आपके लिए आपके लिए मम्मी जी ने कैरी की छाछ दी है।
नहीं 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 राबड़ी तो भैया नींद आएगी। चलो जी बढ़िया है भाई। ऐसे गर्म मौसम में मम्मी जी के हाथ की बनाई हुई ठंडी है चिक्की अभी तक?
हाँ ठंडी फ्रीज में रख दी थी ना, फ्रीजर में, फ्रीजर में
हाँ मजा आ गया, शानदार।
बढ़िया बनी।
सही है बेटा, खा पी के मतलब लेट जाओ। तो चिक्की जी का थोड़ा सा सर चढ़ने लग गया, इसके साथ एक प्रॉब्लम है दोस्तों, पर क्या करें, अपना है टेढ़ा है पर मेरा है, वो वाली चीज़ है ना। तो चिक्की तुम लोग रेस्ट करो बच्चों के साथ, अब एक डेढ़ घंटे बाद मैं आपको जगाता हूँ ना।
हाँ हाँ
पंद्रह से बीस मिनट का दोस्तों यहाँ पे रेस्ट हो गया हमारा भी और गाड़ी का भी, क्योंकि गाड़ी को हर डेढ़ सौ दो सौ किलोमीटर पर है ना दस से पंद्रह मिनट के लिए एक बार रेस्ट देना जरूरी होता है। मैंने डीजल फुल करवा ही लिया, इसमें करीब करीब था, ये देख लो आप, साढ़े तीन सौ किलोमीटर का डीजल था, तो आधा टैंक आ चुका था। आगे भी रुकना ही पड़ता है और दो तीन रुपए में इस बार दिमाग लगाना नहीं है क्योंकि उतना टाइम वेस्ट हो जाता है, आगे भीड़ मिलती है। तो मैंने भैया को बोला यार फुल ही कर दो। तो गाइस delhi mumbai expressway को छोड़ने का फाइनली टाइम आ चुका है। ये सीधा जाएंगे तो यहाँ से तीस किलोमीटर आगे गुरुग्राम है और यहाँ से हमें पलवल वाला रास्ता पकड़ना है। ईस्टर्न पेरिफेरल वे कहलाता है ये। ग्रेटर नोएडा उत्तर प्रदेश में आपका हार्दिक स्वागत है जी। ठीक है जी, मुस्कुराइए, आप उत्तर प्रदेश में हैं। चलिए जी फाइनली पहुंच गए हैं फैक्ट्री ध्रुव भाई की प्रो कैंपर। आज तो गाड़ियाँ बहुत आ रखी है इनके पास, हाउसफुल हो रखी है भैया पार्किंग आज तो। हेलो विकास भाई कैसे हो?
बढ़िया।
दोस्तों यहाँ पर जब भी आते हैं ना कुछ ना कुछ नए देखने को मिलता है। ओ भाई ये देखो दोस्तों, चलता फिरता कोचिंग सेंटर यार। <laughs> कितने सारे लैपटॉप ये कंप्यूटर सॉरी लग रखे हैं इसमें, है आराम से बीस बाईस तो है।
आराम से।
तो भाई हमने ध्रुव भाई के ऑफिस पे कर लिया है कब्जा। ये लोग इतने नींद में मगन हो गए थे तो मैंने इनको उठाना उचित नहीं करा, डायरेक्ट मैंने फैक्ट्री पे गाड़ी लगा दी। तो चिक्की जी सब्जी वगैरह खराब तो नहीं हुई? तो दोस्तों यहाँ पर हमारा पिटारा खुल गया है। पिटारे में एवरग्रीन हमारी सूखे आलू की सब्जी हो गई विद मिर्ची, यहाँ पर भिंडी और प्याज की सब्जी हो गई है, और अचार भी तो लाए थे चिक्की, अचार भी हो गया। तो चलिए शुरू करते हैं फटाफट और उसके बाद आगे निकलना है। आ गया आनंद, आ गया।
मेरे को भी।
और इस क्यूट से बच्चे को देखो, कितने दो केजी का, इंडियन कंपनी का दो केजी का बहुत स्पेशल डिमांड पर ध्रुव भाई ने मुझे मंगा के दिया है भाई है, और इसके लिए मैं स्पेशली आया था आज यहाँ पर। अच्छा फुल है तो मतलब आप पाँच केजी की टेंशन नहीं है, जो अपन एक डेढ़ लीटर भराते थे ना उसके अंदर। ये देख तू उठा के तो देख कितना सा है, बिल्कुल छोटा सा है। तो चलो जी ये स्पेस हो गया अपना, ये बढ़िया चीज़ हो गई है। इसके लिए अपने को नोएडा आना था, ठीक है। अब चलते हैं आगे। ओके विकास जी मिलते हैं जल्दी। चलो भाई चलो, इसको यहीं पे छोड़ जाते हैं, शिवाय को काम सीख लेगा, हेल्प करा देगा आपकी। मतलब दोस्तों क्या बताऊं आपको, इस छोटे से सिलेंडर के पीछे बहुत लड़ाई झगड़े हुए हैं, तब जाके मिला है, है ही नहीं, मिलता ही नहीं। आपके उधर अगर मिलता है इंडियन का दो के जी का तो तुरंत लेकर रख लेना भाई, अगर आप कैरावेनिंग वगैरह कैंपिंग करते हो तो बहुत सेफ चीज़ है ये। लोकल वाला जो मार्केट में आता है ना उसके इतना ट्रस्ट नहीं कर सकते। तो चलिए जी बाय बाय कहते हैं ध्रुव भाई की फैक्ट्री को। और यहाँ से हमें मेन तो दोस्तों सिलेंडर लेना था, और भी कुछ काम था वो आपको आगे चल के पता चलेगा। चलिए चलते हैं, अभी भी डेस्टिनेशन काफ़ी दूर है, आज की करीब तीन सौ से साढ़े तीन सौ किलोमीटर बताया भाई, तो अच्छा खासा होने वाला है आज का सफ़र भी। दोस्तों क्या सीन दिख रहा है यार, मतलब ये देखिए वाइड एंगल में दिखाता हूँ, पास में हमारे लेफ्ट हैंड साइड पे सनसेट हो रहा है, इतना बड़ा ब्रिज और शानदार एक्सप्रेस वे, मतलब वो ईस्ट मतलब ईस्टर्न पेरिफेरल वे हमने पकड़ लिया है। और ये सोनीपत की साइड जाएगा, करनाल सोनीपत वाला जो हाईवे है ना, the great खली ढाबा भी आता है वहाँ पर। तो फाइनली गाइस आज का पांचवा एक्सप्रेस वे पकड़ लिया है। क्या पता ये एक्सप्रेस वे है या नहीं है, नेशनल हाईवे तो है, करनाल वाला जो रोड है ना, बहुत टाइम बाद आया, बहुत टाइम बाद तो नहीं है, हम उत्तराखंड वाले उस पर आए थे ना जब द खल्ली ढाबा वगैरह शायद इसी रोड पर आता है। और आज तो पेट फुल है भाई, बहुत लेट खाना खाया था हमने, तो देखेंगे अभी तो सीधा गाड़ी खींचता है। डेस्टिनेशन है हमारी आज की पंचकुला। तो गाइज अभी मैं रुका हूँ, मतलब हम रुके हैं चाय पीने के लिए, क्योंकि मेरी आंखें बहुत ज़्यादा भारी हो चुकी है यार। सुबह से गाड़ी चला रहा हूँ, साढ़े सात सौ किलोमीटर चला चुका हूँ और अभी सौ सवा सौ किलोमीटर और चलानी है। गाइस चाय पीने के बाद थोड़ी सी शांति मिली है यार, नहीं तो आंखें ही नहीं खुल रही थी, ऐसी हालत हो गई। अभी भी दो घंटे का रास्ता बता रहा है, कैसे तैसे करके खींचना ही है, क्योंकि अभी रास्ते में रुकने से कोई मतलब नहीं है। हाँ लो जी, दर्शकों की भारी डिमांड पर एम दिख गया बच्चों को, तो बोले पापा एक एक बर्गर हो जाए, फिर क्या था, मना किया जाता है क्या? लो जी लो। हाँ भाई चुन्नू मुन्नू,
रेडी।
मैकडी वालों इतना ऊंचा एम मत लगाया करो यार, ये खतरे की घंटी हो जाती है हमारे लिए। नहीं आपने तो मना किया था ना मैं बर्गर नहीं खाता।
खाता हूँ सब मैं।
खाता हूँ सब मैं।
खाता हूँ सब मैं। चलिए जी चलते हैं, आपको ज़्यादा कुछ दिखाने लायक है नहीं दोस्तों, तो वहाँ पर सीधा चल के आपसे बात करते हैं, क्योंकि कांच वगैरह भी अभी मैंने साफ करने की हिम्मत नहीं है। मिलते हैं आगे। दोस्तों मेरे आगे एक टेम्पो ट्रेवलर चल रहा है, बंदे ने क्या मतलब दिल से कोई चीज़ बनाई हुई रहती है ना, मॉडिफाइड अच्छा कर रखा है, एलो वेलो लगवा रखे हैं, बाहर की तरफ निकले हुए। पंजाब वाले यार टायर में तो तगड़ा गेम खेलते हैं, मतलब अल्टो हो या टेम्पो ट्रेवलर हो, टायर तो पहले चेंज होने अपने। स्वागत है आपका अम्बाला में, यहाँ से हमें लेफ्ट मुड़ने का बोल रही है दीदी। चलिए जी फाइनली हमारी डेस्टिनेशन पर हम पहुंच चुके हैं।
इसको सबसे ज्यादा वेट रहता है।
हेलो
हेलो।
तो बच्चे इतने खुश होती है ना ये,
<laughs> और आज तो उसको सरप्राइज मिल गया,
देखो कितना <laughs> मजे से चल रही है दोनों। हाँ भाई सोना नहीं है तुम्हारे को, रात के बारह बज रहे हैं। इनको देखकर कैसे लग रहा है दोस्तों आप लोगों को, देखो <laughs> एनर्जी लेवल देखो इनका। तो चलिए दोस्तों रात की बज रही है साढ़े बारह। बातों में दोस्तों के साथ ऐसा बैठा है कि यार टाइम का पता ही नहीं चला।
टाइम का मालूम ही नहीं पड़ा।
हाँ तो इस वीडियो में अभी नहीं मिलवा पाए, इसके बाद वाले वीडियो में आपको, वैसे तो हम पहले मिलवा चुके हैं, वापस मिलवाएंगे आपको किनके यहाँ पे हम रुके हैं और क्या है। देखो बच्चों को अभी भी मस्ती सूझ रही है, आवाज़ आ रही होगी आपको। तो वीडियो की एंडिंग करते हैं भाई। मेरी हालत देख के, हमारी हालत देख कर आपको लग रहा होगा कितना थक चुके हैं हम।
हम लोग सुबह चार बजे से उठे हुए, चार बजे।
हाँ साढ़े आठ सौ किलोमीटर गाड़ी चलाई है आज मैंने, और आपको पूरा पूरा हमने पूरा हमारा दिन शेयर करा है, पूरा रूटीन शेयर करा है। तो वीडियो की एंडिंग करते हैं। गुड नाइट सबको, अपना प्यार इसी तरह बनाए रखना और
लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
Thank you. Channel को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.